तो आज इंटीग्रेशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और नए तरह का लेक्चर लेकर के आए हैं, वीडियो लेकर के आए हैं, integration by parts. हमने बताया था तीन तरह का इंटीग्रेशन आपको पढ़ना है। एक तो integration by substitution, तो एक हद तक वो आपने पढ़ लिया। अब हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं integration by parts, और उसके बाद पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा इंटीग्रेशन को हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन आज integration by parts यानी खंडशः समाकलन में क्या हम लोग को पढ़ना होता है, अगर दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन हो तो उसका हम लोग इंटीग्रल कैसे निकालेंगे। इससे पहले डिफरेंशिएशन में दो फंक्शन का अगर डेरिवेटिव निकालना होता था तो आपको याद होगा क्या होता था फार्मूला, एक को फर्स्ट फंक्शन में लेते थे हम लोग, एक को सेकेंड फंक्शन। तो क्या होता था, first function into derivative of second function plus second function into derivative of first function. Lecture one और टू में ये सब बताया गया है डिफरेंशिएशन के। लेकिन इंटीग्रल में इतना आसान नहीं होता है। देखिए यहाँ एफ एक्स और फाई एक्स दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन है, इसका हम लोग इंटीग्रल कैसे निकालते हैं। ये फर्स्ट फंक्शन है, ये सेकेंड फंक्शन है। तो क्या करते हैं, first function into integral of second function minus integral of, ध्यान दीजिएगा ये जरा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा ये प्रैक्टिस करने से याद भी हो जाएगा, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। First function into integral of second function minus integral of derivative of first function into integral of second function. मैंने पहले फंक्शन का डेरिवेटिव और दूसरे फंक्शन का इंटीग्रल को मल्टीप्लाई करेंगे और जो मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट आएगा उसका फिर से एक्स के सापेक्ष इंटीग्रल। <clears throat> फिर से क्या है formula, integral of f x into phi x, first function into integral of second function. प्रथम फलन, हिंदी में भी सुन लीजिए, कोई इंग्लिश में बहुत टफ चीज नहीं है। फर्स्ट फलन इंटू दूसरे फलन का समाकल एक्स के सापेक्ष माइनस समाकल एक्स के सापेक्ष किसका समाकल, पहले फलन के अवकलज और दूसरे फलन के समाकल के गुणनफल का एक्स के सापेक्ष समाकल। फिर से एक बार, फर्स्ट फलन इंटू दूसरे फलन का समाकल माइनस पहले फलन का अवकलज d by d x of f x और दूसरे फलन के समाकल x के सापेक्ष phi x d x integral of, देख रहे हैं ना, दोनों के गुणनफल का फिर से x के सापेक्ष समाकल। और फिर से एक बार जितनी बार सुनना है सुन लीजिए। First function second function, first function integral of second function minus integral of किसका इंटीग्रल, दो चीजों के मल्टीप्लिकेशन का। किसका मल्टीप्लिकेशन है, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल। पहले फंक्शन का डेरिवेटिव और दूसरे फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव को मल्टीप्लाई कर देते हैं और जो मल्टीप्लिकेशन आता है उसका फिर से एक्स के सापेक्ष इंटीग्रल। बात समझ गए? First function into integral of second function minus first function के डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव के मल्टीप्लिकेशन का फिर से इंटीग्रल। ये इसका फॉर्मूला है, प्रैक्टिस करेंगे तो याद हो जाएगा। लेकिन ये फॉर्मूला आया कैसे, बहुत उसका इंपॉर्टेंस नहीं है कि कैसे आया, लेकिन हम वीडियो बना रहे हैं तो उसको भी बता दे रहे हैं। ये इसी से आता है। आप जानते हैं समाकलन में समाकलन क्या है, अवकलन की विपरीत क्रिया का नाम है। तो आप जानते हो इसको, तो आप जानते ही हो ना इस फार्मूले को। अब अगर दोनों पक्षों का इसमें एंटी डेरिवेटिव कर दिया जाए तो इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड का डी डी एक्स लगा, हटा, डी बाई डी एक्स हटा दीजिए, इसका एंटी डेरिवेटिव यही ना होता है भाई। D by d x of f x का एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा with respect to x, f x ही होता है ना। बोलिए, किसी भी चीज का अवकलज का भाई f x into g g x का ये डेरिवेटिव है, इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, इसको हटा दीजिए, f x into g x होगा। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, f x into g x का डेरिवेटिव है, इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, f x into g x. तो लेफ्ट हैंड साइड का एंटी डेरिवेटिव तो हो गया f x into g x, इसका एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल क्या हो जाएगा, f x into g x. और इसका तो दोनों तरफ लगा दीजिए। हम लोग ये भी जानते होंगे, आपको याद होगा, d by d x of f x को क्या लिख सकते हैं, एफ डैश एक्स, ठीक है ना। तो थोड़ा सा फार्मूले को ऐसे कर दे रहे हैं ताकि छोटा लगे, f x into g dash x और इसको क्या लिख दें, g x into f dash x. बात वही है ना, जी डैश एक्स क्या है, जी एक्स का डेरिवेटिव है, और एफ डैश एक्स क्या है, एफ एक्स का डेरिवेटिव है। डेरिवेटिव यानी अवकलज, अवकल गुणांक।
ठीक है, अब देखिए तो लेफ्ट हैंड साइड का डेरिवेटिव क्या, एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, इंटीग्रल क्या होगा, इसको हटा दीजिए बस। इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, f x into g dash x d x plus दोनों का होगा ना, g x f dash x d x. ठीक है, अब देखिए क्या हो जाएगा, इसको इधर, इसको इधर कर दीजिए, तो f x into g x is equal to क्या हो जाएगा, इंटीग्रल ऑफ एफ एक्स, इसको भी इधर लेते आइए, minus integral of g x into f dash x d x is equal to f x into g dash x d x. कोई दिक्कत? हमने क्या किया है, बस पक्षांतर कर दिया है, इसको इधर लेते आए हैं, बाकी और ये वहीं पे है, ठीक है ना, अपने जगह पे। कोई दिक्कत? बोलिए। अब इसको फिर से लिख दें, यानी इसी को दोबारा लिख देना इधर से, f x into g dash x, इसको इधर लिख दे रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में, इसको राइट हैंड साइड में कर दे रहे हैं, d x is equal to क्या हो जाएगा, f x into g x minus integral of g x into f dash x d x. इस स्टेप में और इस स्टेप में कुछ खास नहीं किया गया, ये डायरेक्ट भी लिख सकते थे हम लोग, ठीक है ना। ये चीज क्या किया, इसको लेफ्ट हैंड साइड में, जैसे इसको यहीं पे लेफ्ट हैंड साइड रख करके इसको इधर किए हैं, अब इसको लेफ्ट हैंड साइड में लिख दिए हैं और इसको राइट हैंड साइड में कर दिए, ठीक है। अब देखिए this implies f x g dash x d x is equal to f x into g x को हम लोग integral of g dash x लिख सकते हैं क्या, बोलिए भाई। जी, जी एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, जी डैश एक्स, और जी डैश एक्स का एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, जी एक्स। बात वही है ना, जैसे हम लोग ए को अंडर रूट ए स्क्वायर लिख देते हैं कि नहीं, तो उसी तरह से कभी भी जी एक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं? Anti derivative of g dash x. F x को क्या लिख सकते हैं? Anti derivative of f dash x. किसी भी फ़ंक्शन में ये चीज चलेगा, ये लिख सकते हैं। जी डैश एक्स मतलब क्या होता है? जी एक्स का डेरिवेटिव। जी डैश एक्स क्या है? जी एक्स का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज। और जी एक्स क्या है? आ, ये क्या है? जी डैश एक्स का एंटी डेरिवेटिव। तो जी एक्स के डेरिवेटिव का एंटी डेरिवेटिव क्या होगा? जी एक्स ही होगा। जैसे किसी संख्या के वर्ग का वर्गमूल वही संख्या होता है, उसी तरह से जी एक्स के डेरिवेटिव का एंटी डेरिवेटिव क्या होगा? जी एक्स होगा। उसी तरह से एफ एक्स के डेरिवेटिव के एफ एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा? एफ डैश एक्स। अब उसका एंटी डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? F x. तो ये कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है, अगर आप ध्यान देंगे तो बहुत ही आसान है, क्योंकि डेरिवेटिव एंटी डेरिवेटिव दोनों एक दूसरे के उल्टा व्युत्क्रम प्रोसेस है, मतलब रिवर्स प्रोसेस है। व्युत्क्रम ना कह करके रिवर्स प्रोसेस कहेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो जी एक्स का एंटी डेरिवेटिव डेरिवेटिव क्या होगा? जी एक्स का डेरिवेटिव जी डैश एक्स और जी डैश एक्स का एंटी डेरिवेटिव फिर जी एक्स। उसी तरह से एफ एक्स का डेरिवेटिव एफ डैश एक्स और एफ डैश एक्स का एंटी डेरिवेटिव एफ एक्स। तो यही एक चीज करने जा रहे हैं, इसी का यूज हम लोग करने जा रहे हैं अगले स्टेप में। हमने क्या किया, जी एक्स के प्लेस पे क्या लिख दिया? Anti derivative of g dash x, बिल्कुल उसमें सही है। माइनस यहां एफ डैश एक्स पहले लिख दें, और फिर जी एक्स को क्या लिख दें? Integral of f dash x into g x है ना, तो एफ डैश एक्स पहले लिख दिए हैं और जी एक्स को क्या लिख देंगे? फिर से वही लिख देंगे, anti derivative of g dash x d x. कोई दिक्कत? या यहीं पे एफ डैश एक्स को ना हो तो पहले लिख दें, इसको इधर किए ना, g x into f dash x था, तो f dash x into g x लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं ना है। बोलिए f dash x into g x d x, भाई a into b equal to b into a होता ही, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। अब एफ डैश एक्स अपने जगह पे है और जी एक्स को क्या लिख दिया? Anti derivative of g dash x, ठीक है ना, ये लिख सकते हैं। अभी अभी हमने बताया है कि जी एक्स को क्या लिख सकते हैं? Anti derivative of g dash x, ये कभी भी लिख सकते हैं। तो हमने जी एक्स के जगह पे क्या लिख दिया? G dash x d x, integral of. अब देखिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और डी एक्स, ये, ये डी एक्स पहले से ही है, ये हमने क्या किया है इस स्टेप में, इसको रेड कलर से लिख दे रहे हैं। जो हमने किया है काम, क्या काम किया हमने? हमने जी एक्स के जगह पे लिख दिया है anti derivative of g dash x.
यही किए हैं, यहाँ लिख दिए वहाँ के बजाय, ठीक है, दिख रहा है ना, यही काम हमने कर दिया है। इस स्टेप में दो जगह जी एक्स था, दोनों जगह जी एक्स पे हमने क्या लिख दिया है, anti derivative of g dash x. अब अगर हम जी डैश एक्स को मान लेते हैं फाइव एक्स, अगर इस समीकरण में लिख दें तो क्या हो जाएगा, जहां जहां जी डैश एक्स उसके जगह पे फाइव एक्स लिख दें, यहां है इंटीग्रल ऑफ नहीं, केवल जी डैश एक्स तो फाइव एक्स लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ जी डैश एक्स है, यहाँ जी डैश एक्स है और यहाँ जी डैश एक्स है, तीनों जी डैश एक्स के जगह पे फाइव एक्स लिख देंगे, बस देखिए क्या हो जाएगा। क्या करना है, जी डैश एक्स को जगह पे फाइव एक्स हम मान लेते हैं, तो क्या हो जाएगा जरा देख लीजिए। तीनों जगह यही लिखने जा रहे हैं, जी डैश एक्स की जगह पे क्या लिखने जा रहे हैं, फाइव एक्स। दिमाग में इसको बनाए रखेंगे, क्या लिखेंगे हम लोग, जहां जहां जी डैश एक्स उसके जगह पे क्या लिख देंगे, फाइव एक्स। तो क्या आएगा देखिए, integral of f x phi x d x, g dash x के जगह पे क्या लिख दिया हमने, phi x is equal to f x into integral of g dash x के जगह पे क्या लिख दें, phi x d x minus f dash x into integral of g dash x के जगह पे क्या लिख दें, phi x d x, phi x लिख दें और डी एक्स तो पहले से ही है, और फिर मझला कोष्टक वैसे ही रहेगा, यही तो फार्मूला है नीचे जो देख लीजिए, यही चीज आ गया। Integral of f x into phi x is equal to क्या हो गया, first function into integral of second function minus first function के डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव के गुणनफल का फिर से इंटीग्रल एक्स के सापेक्ष। इतना आसान है, इसको अगर आप ध्यान दे देंगे तो बड़ा ही आसान है। फार्मूला आपको अभी याद हो जाएगा, फार्मूला के लिए परेशान मत होइएगा। हमने बस क्या किया है, अब इसको मिटा देते हैं फार्मूले को, क्योंकि अब तो फार्मूला हम लोग को आ गया। हम लोग किए क्या इस स्टेप में, हम लोग जी डैश एक्स के प्लेस पे क्या लिख दिए हैं, फाइव एक्स। एक बार फिर से इसको जहां जहां जी डैश एक्स उसके जगह पे क्या लिख दिया हमने, फाइव एक्स लिख दिया है, ठीक है। तो यही है, तो फार्मूला याद रखेंगे। अब कुल मिलाकर के फार्मूले पे ही कंसंट्रेट करते हैं, ठीक है। फार्मूला कैसे आया आपको फिर से एक बार बता दे रहे हैं। आप जानते हैं f x into g x का डेरिवेटिव क्या होता है, first function into derivative of second function plus second function into derivative of first function. एक बार फिर से देख लीजिए। हम्म। अब क्या किया, दोनों पक्षों का एंटी डेरिवेटिव यानी समाकल ले लिया, इंटीग्रल कर दिया। तो ये तो डेरिवेटिव है, इसका एंटी डेरिवेटिव क्या होगा, बस डी बाई डी एक्स को हटा दीजिए। इन दोनों का एंटी डेरिवेटिव के लिए क्या करेंगे, देखिए लगा दिया डी एक्स, इधर लगा करके डी एक्स लिख दिया, ठीक।
फिर क्या किया हमने, एफ एक्स और जी एक्स अपने जगह पे रहने दिया, और क्या किया, इसको इधर लेके आ गए, g x f x x f dash x को, इसको अपने जगह पे रहने दिया। ठीक, अब क्या किए हैं, इसको लेफ्ट हैंड साइड में कर दिए हैं और इसको राइट हैंड साइड में कर दिए हैं। जब राइट हैंड साइड में किए हैं तो एफ डैश एक्स पहले लिख दिए हैं, जी एक्स बाद में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर ये पहले रहे ये बाद में तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या किया, जी डैश, यहाँ तो लेफ्ट हैंड साइड में कुछ नहीं किया, राइट हैंड साइड में जी एक्स की जगह पे क्या लिख दिया हमने, फिर मिटा दिया, फिर से लिख दे रहे हैं, क्या किया हमने जी एक्स की जगह पे क्या लिख दिया है, anti derivative of g dash x. Clearly दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो फिर से एकदम ठीक है, यही किया हमने। जी एक्स की जगह पे कभी भी anti derivative of g dash x लिख सकते हैं। जी एक्स क्या हो गया, ये क्या है, जी एक्स के डेरिवेटिव का एंटी डेरिवेटिव। तो दोनों जगह हमने जी एक्स की जगह पे क्या लिख दिया है, derivative, anti derivative of g dash x. और जी डैश एक्स को फिर क्या मान लिया है, देखिए मिट गया यहाँ पे फिर से, जी डैश एक्स की जगह पे क्या लिख दिया हमने, फाइव एक्स। बस ये आ गया, एकदम क्लियर हो गया, फार्मूला एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। अब देखिए मिटा देते हैं और फिर से फार्मूला एक बार, तो ये फार्मूला हमने लिख दिया है। फिर से प्रथम फलन और द्वितीय फलन का गुणनफल है, प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का समाकल एंटी डेरिवेटिव या इंटीग्रल, फिर माइनस प्रथम फलन का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज यानी कि अवकल गुणांक और दूसरे फलन का समाकल यानी कि इंटीग्रल यानी कि एंटी डेरिवेटिव के गुणनफल का फिर से x के सापेक्ष समाकल या इंटीग्रल या एंटी डेरिवेटिव। इतनी बार हमने इसको रिपीट किया है, आपको याद हो जाना चाहिए, नहीं तो फार्मूला अब न्यूमेरिकल जब लगाएंगे, इस पर क्वेश्चन लेंगे तो आपको और अच्छी तरह से समझ में आ जाना चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा, एक चीज़ का ध्यान देना पड़ता है। जब दो फलनों के गुणनफल का डेरिवेटिव निकालते थे हम लोग, अवकलज निकालते थे, तो उसमें किसी को भी पहला मान लेते थे, किसी को भी दूसरा मान लेते थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। यहां पे सोच समझ के सेकेंड फंक्शन को सोच समझ के मानेंगे, फर्स्ट फंक्शन को भी, क्योंकि देखिए इसमें एफ टू एक्स का क्या हो रहा है, इंटीग्रल एंटी डेरिवेटिव हम लोग को निकालना है। तो सेकेंड फंक्शन कम से कम इसका ध्यान रखेंगे जिसका हमको इंटीग्रल मालूम हो, जिसका फार्मूला हम लोग को आसानी से मालूम हो इंटीग्रल का, उसी को सेकेंड फंक्शन लेंगे। क्योंकि डेरिवेटिव यानी कि अवकलज तो किसी फलन का हम लोग निकाल सकते हैं, लेकिन इंटीग्रल सभी फल, फलनों का नहीं निकाल पाते हैं। हम कुछ विशेष फलनों का ही हम लोग, जैसे लाग एक्स का इंटीग्रल का फार्मूला भी आपको नहीं मालूम होगा, सेक एक्स टेन एक्स का तो निकाल लिए थे, बाकी सबका अभी बहुत सारी चीज़ का फॉर्मूला आपको नहीं मालूम है, तो जिसका इंटीग्रल आपको आसानी से मालूम है उसको एफ टू एक्स लीजिएगा, ठीक है ना। जैसे साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रल अभी नहीं पता है, टेन इनवर्स एक्स का नहीं पता है, लाग एक्स का नहीं पता है, तो और बहुत सारे फंक्शन ऐसे हैं जिसका इंटीग्रल आपको अभी या एंटी डेरिवेटिव नहीं पता है। नहीं पता है तो उसको आप लोग क्या करेंगे, उसको आप सेकेंड फंक्शन नहीं मानेंगे। सेकेंड फंक्शन किसको मानेंगे, जिसका इंटीग्रल आपको पता है। और अगर दोनों का इंटीग्रल पता हो, दोनों का समाकल मालूम हो, दोनों का एंटी डेरिवेटिव मालूम हो, तो x to the power n type का जो फंक्शन होगा उसको फर्स्ट फंक्शन मानिएगा, अब बाकी दूसरे वाले को सेकेंड मानिएगा, क्योंकि वहां इंटीग्रल तो आपको दोनों का ही पता है। फिर और अगर x to the power n नहीं आया तो, तो उसके लिए भी कुछ नियम कानून है, समझ सोच समझ के आपको आगे बताया जाएगा, लेकिन पहले एक क्वेश्चन तो लिया जाए। फार्मूला जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे वो सब चीज़ें सीखते जाएंगे। अभी तो खंडशः समाकलन का अभी शुरुआत है, जस्ट स्टार्टिंग है। इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन तो बहुत हो चुका है, अब ये तो शुरुआत है। पहला क्वेश्चन लेने जा रहे हैं, देखिए x into log x, ये पहला क्वेश्चन है इस फार्मूले पर आधारित। अब सवाल है कि किसको हम लोग पहला माने, किसको दूसरा माने। डेरिवेटिव तो दोनों का पता है, लाग एक्स का भी एक्स का भी, लेकिन एंटी डेरिवेटिव दोनों का नहीं पता है। एक्स का तो पता है समाकल, एक्स का तो integral x square by two होगा, लेकिन लाग एक्स का भी पता नहीं होगा आपको। तो क्या करें फिर, तो यहाँ कोई झंझट ही नहीं है, इसको आप फर्स्ट मानिए, इसको सेकेंड मानिए, क्योंकि सेकेंड फंक्शन हम लोग उसी को मानते हैं जिसका इंटीग्रल हम लोग को पता है। लाग एक्स का इंटीग्रल पता ही नहीं, इसी को सेकेंड मान लेंगे, दो बार इसका समाकलन करना है, कहाँ से करेंगे, पता रहेगा तभी तो, तो इसको ध्यान देना पड़ता है। अब देखिए क्या होगा, फार्मूले पर रखने जा रहे हैं। पहला फलन log x into integral of x d x minus पहले का अवकलज डेरिवेटिव यानी कि d by d x of log x into दूसरे का इंटीग्रल यानी कि anti derivative x d x, दोनों का गुणा कर दीजिए इंटू डी एक्स। अब देखिए क्या हो जाएगा, log x into x का क्या होता है integral x square by two minus log x का डेरिवेटिव क्या होगा वन अपान एक्स, और x का डेरिवेटिव क्या होगा, सॉरी एंटी डेरिवेटिव या इंटीग्रल, फिर से वही x square by two, x d x का वैल्यू कितना हो जाएगा x square by two.
D x, ठीक है ना। इसको पहले लिख देते हैं x square by two log x, कोई दिक्कत? X square by two into log x minus, यहाँ एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, एक्स बाई टू बच गया, वन बाई टू कर दिए बाहर, क्या बच गया? एक्स डी एक्स। ध्यान दिए ही होंगे, x square by two log x minus one by two, अब एक्स का क्या हो जाएगा integral x square by two plus c तो लास्ट में लिख देंगे। अब ये क्या हो गया, एक्स स्क्वायर चाहे तो कॉमन ले लीजिए या एक्स स्क्वायर बाई टू ही कॉमन ले लीजिए, क्या बचेगा log x minus one upon two plus c, this is the answer. फिर से ध्यान दे दीजिए, इसको हमने पहला मान लिया है, इसको दूसरा। First function into integral of second function minus first function के डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव के गुणनफल का फिर से इंटीग्रल निकालते हैं एक्स के सापेक्ष। इधर यही करते हैं, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव दोनों का गुणा करते हैं और जो गुणनफल आता है उसका फिर से एक्स के सापेक्ष समाकल यानी कि इंटीग्रल यानी कि एंटी डेरिवेटिव निकालते हैं। एक्स का क्या हो जाएगा integral x square by two, log x का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज क्या होगा वन अपान एक्स, ये तो आपको याद ही होगा। और एक्स का क्या होगा एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल वही x square by two, x से एक्स कैंसिल हो गया, वन बाई टू बाहर निकल गया, फिर एक्स का क्या होगा फिर से एक्स स्क्वायर बाई टू ही होगा। तो ये आंसर हो गया। यहाँ भी छोड़ सकते थे, यहाँ एक्स स्क्वायर बाई टू हमने कॉमन ले लिया। ओके, अब देखिए एक और एग्जाम्पल लीजिए। अब एक ऐसा एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसमें दोनों का ही हम लोग को समाकलन पता हो, x square into sine x. अब इसमें दो बार करना पड़ सकता है। देखिए किसको पहला माने, किसी को भी पहला मान सकते हैं। दो, दूसरा इसमें दोनों का ही हमको इंटीग्रल पता है, इसका भी इसका भी। जब हमने कहा दोनों का इंटीग्रल पता हो तो x to the power n वाले को पहला मानना चाहिए, तो इसको फर्स्ट फंक्शन मानिए, इसको सेकेंड फंक्शन। ध्यान रखिएगा x to the power n वाले को हमेशा पहला मानेंगे अगर दोनों का इंटीग्रल पता हो। नहीं पता है तो बात अलग है, तब तो फिर उसी को मानेंगे सेकेंड फंक्शन जिसका इंटीग्रल पता हो। यहां तो दोनों का इंटीग्रल हम लोग निकाल सकते थे, तो साइन एक्स को दूसरा मानेंगे। अब देखिए करते हैं, पहला फलन इंटू दूसरे का इंटीग्रल, साइन एक्स का इंटीग्रल क्या होता है माइनस कॉस एक्स। डायरेक्ट लिख दें, पहले लिख देते हैं एक बार और formula, sine x d x minus first function का डेरिवेटिव यानी कि d by d x of x square into second function का anti derivative sine x d x, दोनों का मल्टीप्लाई करके फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव के मल्टीप्लिकेशन का फिर से हम लोग इंटीग्रल निकालेंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर साइन एक्स का क्या होता है integral, minus cos x, x square का क्या होता है डेरिवेटिव यानी क्या प्लस टू एक्स, फिर साइन एक्स का क्या होगा minus cos x, sine x d x क्या होगा माइनस कास एक्स, फिर एक डी एक्स रहेगा ही। अभी ये आया नहीं, पूरा नहीं हुआ, minus x square cos x, minus पहले लिख दे रहे हैं minus x square cos x, minus minus plus हो जाएगा, अब दो बाहर निकाल लेते हैं, एक्स इंटू कास एक्स। अभी एक बार में काम नहीं चलेगा यहाँ पे, अब फिर से करना पड़ेगा, फिर वही करेंगे, फिर इसको फर्स्ट मानेंगे, फिर इसको सेकंड मानेंगे, अब जाकर के होगा वो x square cos x plus two, यहाँ बड़ा ब्रैकेट लगा दे रहे हैं, फिर वैसे ही फर्स्ट फंक्शन इंटू, अब डायरेक्ट कर दें कास एक्स का एंटी डेरिवेटिव यानी इंटीग्रल क्या होगा sine x minus first function का anti derivative, sorry first function का डेरिवेटिव डी लिख देते हैं, फार्मूला लिख देते हैं, d by d x time है, d by d x of x into second का, जब भी जल्दीबाजी में शुरुआत में नहीं करेंगे नहीं तो गड़बड़ा जाएगा, यहां भी तब लिख देना, ठीक है। देखिए फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव और सेकेंड का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल के मल्टीप्लिकेशन का फिर से एक्स के सापेक्ष इंटीग्रल। बहुत ही आसान होता है, बस शुरुआत में थोड़ा सा दिक्कत होता है, एक बार समझ गए तो बहुत ही ईजी लगेगा। कास एक्स का इंटीग्रल क्या होता है साइन एक्स माइनस एक्स का क्या होगा डेरिवेटिव वन और कास एक्स का साइन एक्स, बड़ा ब्रैकेट बंद कर दिया हमने। एक लाइन और लग रहा है कि करना पड़ेगा, x square cos x plus two bracket में एक्स साइन एक्स तो हो गया है काम, माइनस साइन एक्स का क्या होता है इंटीग्रल माइनस कास एक्स, तो माइनस कास एक्स लिख देंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस सी। ध्यान दीजिएगा अब टू से चाहे तो मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, कहीं कुछ छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। फिर से एक बार देख लीजिए, first function into integral of second function minus first function का डेरिवेटिव इंटू सेकेंड फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव के गुणनफल का फिर से एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स, साइन एक्स का क्या हो जाएगा माइनस कास एक्स, ओके। फिर minus x square cos x, यहाँ माइनस माइनस प्लस टू हो गया, एक्स कास एक्स का दोबारा हमने कर दिया है, फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड का इंटीग्रल, फिर फर्स्ट का डेरिवेटिव और सेकेंड के एंटी डेरिवेटिव का गुणनफल का फिर से हमने कर दिया है समाकलन, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन लेकर के, कुछ और एग्जाम्पल लेकर के समझाते हैं, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए पहले इसको। हाँ, हाँ, तो एक और ले लेते हैं। देखिए लाग एक्स का इंटीग्रल तो आपको पता नहीं होगा, आज इसका फार्मूला भी निकल जाएगा, लेकिन कहेंगे कैसे निकलेगा, यहाँ तो एक ही फलन है, यहाँ तो दो फलनों का मल्टीप्लिकेशन है नहीं। ऐसे क्वेश्चन में वन इंटू कर लेते हैं, कांस्टेंट फंक्शन हो गया, अचर फलन। अब ये दो, दो फलन हो गया, इसका हमको डेरिवेटिव, डेरिवेटिव पता है और एक का एंटी डेरिवेटिव पता है, तो इसको फर्स्ट फंक्शन मान लेंगे और एक को सेकेंड फंक्शन हो जाएगा। इसमें ऐसे कई बार आएगा कि कुछ क्वेश्चन में एक को हम लोग गुणा करके और उसको दूसरा फलन ले लेंगे, ऐसा आगे आएगा। अभी तो हम बस फार्मूले को ही आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं कि आपको फार्मूला याद हो जाए, फिर ज़्यादातर एग्जाम्पल, ज़्यादा क्वेश्चन अगले वीडियो में लेकर के चलेंगे। आज बस फार्मूला हमको आपको याद करा रहे हैं। तो क्या होगा, पहला फलन इंटू दूसरे फलन का x के सापेक्ष इंटीग्रल यानी वन डी एक्स माइनस पहले फलन का डेरिवेटिव x के सापेक्ष अवकलज यानी कि लाग x का x के सापेक्ष अवकलज इंटू फिर दूसरे फलन का एंटी डेरिवेटिव x के सापेक्ष यानी one into d x, one into d x लिख दें या खाली डी एक्स, बात तो एक ही है लेकिन लिख देना वन इंटू डी एक्स, और दोनों के गुणनफल का फिर से एक्स के सापेक्ष। अब ये left hand side right hand side देखिए, लाग एक्स वन का क्या होता है integral x minus log x का एंटी सॉरी डेरिवेटिव यानी कि अवकलज क्या होता है वन अपान एक्स, और डी एक्स का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल एक्स होता है, और दोनों के गुणनफल का फिर से करेंगे। इसमें x को पहले लिख देंगे, कुछ लोग लाग x इंटू एक्स को एक्स स्क्वायर लिख देंगे तो ये गलत हो जाएगा, ये पूरे में गुणा है केवल x में नहीं है, ठीक है ना, पूरे लाग x में x का गुणा है केवल x में नहीं है, तो इसको इसलिए पहले लिख दिया करिएगा, नहीं तो बाद में x इंटू एक्स को एक्स स्क्वायर लिख देते हैं कुछ लोग, तो ये गलत हो जाएगा। ये x x cancel हो जाएगा, क्या बचेगा d x, x log x minus d x का क्या हो जाएगा x, प्लस लास्ट में c लिख दिया करेंगे, ठीक है ना। अगर कहीं c छूट जाता है किसी क्वेश्चन में तो आप उसको लिख दीजिएगा। यही इसका फार्मूला है। तो लाग एक्स का इंटीग्रल का फार्मूला आ गया, चाहे तो आप x कॉमन ले लीजिए, Log x minus one plus c. एक क्वेश्चन और कर ले रहे हैं, उसके बाद आपको घर पे प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन दे देंगे। X square into e to the power x, यहाँ भी दोनों का हम लोग समाकल इंटीग्रल निकाल सकते हैं, दोनों का ही इंटीग्रल पता है। तो ऐसे केस में किसको फर्स्ट फंक्शन मानेंगे, x to the power n वाले को फर्स्ट फंक्शन मानते हैं। तो एकदम ये क्लियर हो गया, किसको हम मानेंगे फर्स्ट और इसको मानेंगे सेकेंड। यहाँ पे ये समस्या नहीं है कि किसका इंटीग्रल मान, दोनों का ही इंटीग्रल हम लोग को पता है। तो फिर क्या होगा, first function into integral of second function minus first function का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज यानी कि अवकल गुणांक इनटू सेकेंड फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल यानी कि समाकल, और दोनों के गुणनफल का x के सापेक्ष फिर से integral. X square into e to the power x, e to the power x का इंटीग्रल भी e to the power x होता है, डेरिवेटिव भी। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज यानी कि अवकल गुणांक क्या होगा, two x. E to the power x का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल यानी कि समाकल क्या होगा, e to the power x ही होगा, डी एक्स। ये ई टू पावर एक्स को पहले लिख दीजिए, माइनस टू बाहर निकाल लीजिए, इसमें भी दोबारा फिर से करना पड़ेगा, फिर इसको फर्स्ट इसको सेकेंड। जितना ज़्यादा पावर आएगा, अगर एक्स क्यूब रहता तो तीन बार करना पड़ता। तब तक करेंगे जब तक कि जैसे चलनी से चालते चालते पूरा कूड़ा करकट बाहर ना निकल जाए, उसी तब तक करते रहते हैं। अगर एक्स पे पावर चार रहेगा तो चार बार करेंगे, अभी तो दो ही लिया हमने। E to the power x into x square minus two, फिर देखिए first function into second function का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल यानी कि समाकल, डायरेक्ट लिख दे रहे हैं e to the power x minus first function का डेरिवेटिव यानी कि अवकलज यानी कि अवकल गुणांक क्या होता है एक्स का, एक, इंटू सेकेंड फंक्शन का एंटी डेरिवेटिव यानी कि इंटीग्रल यानी कि समाकल क्या होता है, e to the power x, दोनों का गुणा कर दिया डी एक्स। तीन नाम हम दे रहे हैं यानी कि आप तीनों बोलना जरूरी है, कोई एक बोल देंगे। Two x into e to the power x minus e to the power x का क्या होता है integral, e to the power x ही होता है, प्लस सी, लास्ट में सी लिख देंगे। अब चाहे तो ये माइनस टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं या e to the power x common ले लीजिए, ये भी कर सकते हो आप, ठीक है ना, ये तो आपके ऊपर है, ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। हम दो तीन क्वेश्चन आपको घर पे प्रैक्टिस के लिए छोटा-छोटा दे देते हैं ताकि आप घर पे प्रैक्टिस करो, ठीक है, दोबारा बताने की जरूरत नहीं है।
X square into cos x एक क्वेश्चन, दूसरा x square into log x और तीसरा x into e to the power x. तीन क्वेश्चन आपको घर पे प्रैक्टिस करने के लिए दे दिया हमने, ठीक है। आप करेंगे और अगर हिंट चाहिए तो इसमें किसको फर्स्ट फंक्शन मानेंगे, इसको, इसमें इसको सेकंड, इसे तो आप जानते हैं। इसमें किसको फर्स्ट मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे इसका हमको इंटीग्रल नहीं प-, अब कहेंगे अभी तो पता चल गया है, वो तो फार्मूला निकाल के किया है ना, पहले से नहीं ना पता था। पहला दिन जो आप फार्मूला जानते थे, जो डेरिवेटिव से उधार लेकर के, वही असली फार्मूला होता है, उसी को याद, बाकी सब तो निकालना पड़ता है। तो इसको क्या करेंगे आप, यहाँ फर्स्ट मानिएगा, इसको सेकेंड मानिएगा, ठीक है। और जो दिक्कत आएगा बताइएगा, या इसको ना हो तो कर दें, इसको कर दे रहे हैं, एक लाइन कर दे रहे हैं, इसको फर्स्ट इसको सेकेंड। क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड का क्या होगा, इंटीग्रल, यानी एक्स स्क्वायर का क्या होता है, x cube by three minus पहले का अवकलज लाग एक्स का क्या हो जाएगा, वन अपान एक्स। बहुत आसान था, नहीं करने की जरूरत थी। और x cube by three d x कर लेंगे आप लोग, दोबारा करने की जरूरत नहीं, उसमें एक ही बार में हो जा रहा है, तो हमको लगा कि कुछ बड़ा होना हो जाए, क्योंकि पहला दिन है ना, आपको फार्मूले को मेन आपको फार्मूला याद करना है कि फार्मूला है क्या, क्या है फार्मूला। एक बार फिर से शुरू से अंत तक कई बार उसका हमने चर्चा किया। First function into integral, integral कहिए या एंटी डेरिवेटिव कहिए या समाकल, समाकलन नहीं, first function into integral of second function या anti derivative of second function या दूसरे फलन का समाकल, माइनस फर्स्ट फंक्शन के डेरिवेटिव और सेकेंड फंक्शन के एंटी डेरिवेटिव के मल्टीप्लिकेशन का फिर से इंटीग्रल, पहले फलन के अवकलज और दूसरे फलन के समाकल के गुणनफल का फिर से समाकल, यही करना होता है, ठीक है ना। और इस पे तीन क्वेश्चन हमने किया है और तीन क्वेश्चन आपको घर पे प्रैक्टिस करने के लिए दिए हैं, ठीक है। आप प्रैक्टिस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में और ज़्यादा एग्जाम्पल लेकर के आएंगे, ठीक है। Thank you.